हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला, संजीवनी परियोजना की होगी शुरुआत, कोविड रोगियों का घर पर होगा इलाज। करनाल पहुंचे किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी, किसानों से बोले चढ़ूनी, आंदोलन को खत्म करने के लिए अफवाह फैला रही सरकार। हरियाणा में अनिल विज ने सफाई कर्मचारियों को दी सौगात, बोले कोरोना ड्यूटी में मौत होने पर मिलेगा मुआवजा। और हरियाणा में कोरोना की नहीं थम रही रफ्तार, संक्रमण के पांच हजार इक्कीस नए केस मिले, एक दिन में कोविड ने ली अट्ठानवे और लोगों की जान। हरियाणा चौपाल में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ लोकेश जगवानी। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कोरोना मरीजों के लिए एक नई पहल का शुभारंभ करेंगे, जिसका नाम संजीवनी परियोजना रखा गया है। परियोजना में कोविड के हल्के से मध्यम लक्षण वाले मरीजों की देखभाल उनके घर पर ही की जाएगी। इससे मरीजों को कुछ हद तक राहत मिलेगी और उन्हें इलाज के लिए घर से नहीं निकलना पड़ेगा। जानकारी के मुताबिक जरूरतमंद को जरूरी चिकित्सा देखभाल की दिशा में महत्वपूर्ण कदम होगा। प्रवक्ता के मुताबिक संजीवनी परियोजना उन ग्रामीण क्षेत्रों में चिकित्सा देखभाल का विस्तार करेगी जहां वायरस की दूसरी लहर के फैलने और इस बीमारी के इलाज के बारे में जागरूकता कम है। अधिकारियों का मानना है कि समुचित देखभाल से नब्बे प्रतिशत से ज्यादा रोगियों का घर पर इलाज किया जा सकता है। हरियाणा सरकार कोरोना काल में सफाई कर्मचारियों के लिए एक सौगात लेकर आई है। शहरी स्थानीय निकाय मंत्री अनिल विज ने कोरोना ड्यूटी के दौरान किसी भी सफाई कर्मचारी की कोरोना से मौत होने पर उसके परिवार को बीस लाख रुपए का मुआवजा राशि देने की घोषणा की। अनिल विज ने बताया कि हरियाणा सरकार ने पहले डॉक्टरों और पुलिसकर्मियों को मुआवजा राशि देने का ऐलान किया था, जिसके तहत डॉक्टरों को पचास लाख और पुलिसकर्मियों को तीस लाख रुपए दिए जा रहे हैं। सरकार की घोषणा सफाई कर्मचारियों को राहत देने का काम करेगी। उन्हें अपने काम को पूरे मनोबल से सिरे चढ़ाने का साहस मिलेगा। तो वहीं ब्लैक फंगस पर गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने कहा कि इलाज के लिए जितने इंजेक्शन मिल सकते हैं सरकार हासिल कर रही है। केंद्र से हरियाणा के लिए बारह हजार इंजेक्शन की मांग की गई। बीमारी की गंभीरता को देखते हुए विदेशों से दवा मंगवाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है।
केसेस काफ़ी बढ़ रहे हैं। तीन सौ अट्ठानवे केसेस आज की तारीख में हैं। और जैसा मैंने बताया था कि सभी मेडिकल कॉलेजेस में स्पेशल वार्ड बनाए गए हैं, वहाँ पर इनका उपचार कर रहे हैं, क्योंकि इसमें मल्टी स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की आवश्यकता होती है। डेंटल सर्जन चाहिए, ई एन टी चाहिए, आई चाहिए, न्यूरो का चाहिए। मुख्यतः इन्हीं क्षेत्रों पर ये अटैक कर रहा है। तो ये सारी सुविधाएं हमारे पास मेडिकल कॉलेजेस में हैं, सबका इलाज कर रहे हैं। इंजेक्शन जो एम्फोटेरिसिन है, जो इसकी मुख्य दवा है, वो क्योंकि पर्याप्त निर्माण में नहीं थी, बीमारी एकदम आई है, उसको हासिल करने में दिक्कत हो रही है। लेकिन साढ़े बारह सौ इंजेक्शन हमें अभी तक उपलब्ध हो चुके हैं और हमने टेक्निकल कमेटी बनाई हुई है, जो एक्सपर्ट्स हैं डॉक्टरों की बनाकर, वो तय करती है। लोग अपना एप्लीकेशन उनको देते हैं कि जिसकी ज़्यादा ज़रूरत है उसको प्राथमिकता के हिसाब से वो इंजेक्शन दिए जा रहे हैं। ये इंजेक्शन एक पेशेंट को दिन में चार बार लगना होता है और लगभग दस दिन ये इंजेक्शन लगना है, इसलिए इंजेक्शन की बहुत सख्त ज़रूरत है। हमने भारत सरकार से बारह हज़ार इंजेक्शन की मांग की है और हमने विदेशों से भी इंपोर्ट करने के लिए प्रोसेस इनिशिएट कर दिया है। मैंने जब पहली वेव आई थी, क्योंकि बड़े मुश्किलों भरे दिन थे और शुरू में तो पता नहीं था कि मास्क कैसा लगेगा, कहाँ से मिलेगा, पी पी की किट कहाँ से बनेगी, क्या क्या प्रिकॉशंस हैं, क्या क्या दवाइयाँ हैं। तो उसी वक्त मैंने एक
हरियाणा में रोहतक के उपायुक्त कैप्टन मनोज कुमार ने दावा किया कि जिले में कोरोना महामारी को लेकर स्थिति में सुधार आया है। उन्होंने बताया कि पॉजिटिव मामलों की संख्या घटी है। इसकी एक वजह उन्होंने जनता में जागरूकता बताया। हालांकि उन्होंने जनता से सचेत और सजग रहने की अपील की। उन्होंने कहा कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना होगा और डबल मास्क लगाना होगा। मनोज कुमार ने कहा कि हरियाणा सरकार के फैसले के अनुसार सरकारी अस्पतालों में उमंग नाम से पोस्ट कोविड सेंटर खोलेंगे। रोहतक जिला प्रशासन का प्रयास है कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के सहयोग से निजी अस्पतालों में पोस्ट कोविड सेंटर खोले जाएं। कैप्टन मनोज कुमार ने जिले के गांवों में स्वास्थ्य सुविधाओं के फिलहाल बेहतर होने की बात कही है। उपायुक्त ने कोरोना महामारी के मरीजों में ब्लैक फंगस से संक्रमण को लेकर चिंता जताई। उन्होंने बताया कि ऐसे में सफाई का विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा। घर पर रहकर इलाज के दौरान ऑक्सीजन का इस्तेमाल कर रहे मरीजों को हिदायत का पालन कराना होगा।
स्थिति में काफ़ी सुधार है तमाम तबकों के और लोगों के प्रयासों से। आमजन में भी जागरूकता आई है, शायद उसका भी ये परिणाम है। और जो पॉजिटिविटी हमारी कभी बीस बाईस पच्चीस हुआ करती थी वो अब नीचे आके साढ़े आठ आठ परसेंट के आसपास आ गई है दर। पीजीआई का आज का जो कल शाम तक का पॉजिटिविटी था वो साढ़े सात के आसपास है, हमारे ज़िले का साढ़े आठ के आसपास है। तो रफली ये साढ़े सात आठ के बीच में रेंज कर रहा है। And we are one of the better districts, कई ज़िलों में और भी ज़्यादा है ये। आ, मेरे पास ख़ास तौर पे बात जो करने के लिए वो ये है कि लोगों को हाइजीन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होगा। माइकोसिस नाम की जो बीमारी है, ब्लैक फंगस, उसके पचास बावन पेशेंट्स आ चुके हैं पीजीआई में। ऑफ कोर्स हमारे अपने रोहतक के तो वो सब नहीं हैं, अपने दो तीन ही लोग हैं शायद जो मैं जानता हूँ, और बाकी ज़िलों के भी लोग हैं, कुछ करनाल में भी लोग भर्ती हैं, कल्पना चावला में एक दो कैजुअल्टीज़ भी शायद हो गई हैं इसकी वजह से। तो इसके बारे में लोगों को विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। जो लोग घर पे ऑक्सीजनेशन करते हैं वो कृपया डिस्टिल्ड वाटर का, पानी का यदि उनको इस्तेमाल करें उसका वो करें, और हाथों की साफ़ सफाई, नाक आँख को न छुएं, इस तरह की उनको परहेज़ रखने पड़ेंगे। हमने और सरकार ने भी डॉक्टर कम्युनिटी से, मेडिकल कम्युनिटी से भी दरख्वास्त करी है कि स्टेरॉइड्स का इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ न किया जाए और ऑक्सीजनेशन का भी इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ न किया जाए। जहाँ तक संभव हो लोगों को यदि कोई डिस्ट्रेस है छोटी मोटी तो वो हवा पे बेस्ड जो रूम एयर से सक करके ऑक्सीजन देता है, ऐसे कंसनट्रेटर का इस्तेमाल कर लें। इसके अलावा हमने बच्चों के लिए ख़ास तौर पे सी सी आईज़ में और बाल भवन इत्यादि में हमने कहा है कि बच्चों के लिए कुछ एक्टिविटीज़ चलाएं ताकि वो अवसाद का शिकार न हो और उनकी एनर्जी एक अच्छी दिशा में चैनलाइज हो जाए। यही चीज़ हम स्कूलों के लिए भी कर रहे हैं, डी और डी डब्ल्यू के मार्फत, कि बच्चों को इंगेज रखें ताकि ऐसे माहौल में वो डिप्रेशन या अवसाद का शिकार न हो जाए। सरकार ने फैसला लिया है कि अभी पोस्ट कोविड केयर भी वो उमंग नाम के एक स्कीम से लॉन्च करेंगे सभी सरकारी अस्पतालों में। तो चूंकि सरकारी अस्पताल तक ही सीमित रह जाना काफ़ी नहीं है, इसलिए हमने ये भी निर्णय लिया है कि हम I M A के साथ बातचीत करके और कोशिश करेंगे कि प्राइवेट फैसिलिटीज़ में भी इस तरह की सुविधा हो। क्योंकि मैं कल देख रहा था टी वी पे कि पोस्ट कोविड भी कई तरह की चीज़ें, स्ट्रेसेस, स्ट्रेन्स मैनेजमेंट की आवश्यकता उनको करने की रहती है, उस पर भी हम ध्यान देंगे। मेरी
हरियाणा चौपाल में खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। हम रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं, आपकी सेहत नहीं बनती, भूख कम लगती है, वजन नहीं बढ़ता? दरअसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है, मेन बात है खाया पिया लगना। और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे? इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयुर्वेदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंत्र को, आपके लीवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है, ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड़ आपके शरीर को लगे, आपकी भूख बढ़े, खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बढ़े, ताकत बढ़े, चेहरे पर नूर आए और आप मोटे तगड़े खूबसूरत पर्सनैलिटी के मालिक बन जाएं। यह दवा पूरी तरह से आयुर्वेदिक होती है। इसका शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुष्प्रभाव नहीं होता। लड़के लड़कियां दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और पहले पंद्रह दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा। सिर्फ छह सौ पचास रुपए की पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे zero double one four five four five four five four five पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। पूरे देश में कोरोना का कहर लगातार जारी है और इस बीच किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं।
और नए कृषि कानून को रद्द करने की मांग कर रहे हैं। छब्बीस मई को किसानों के इस आंदोलन को छह महीने पूरे होने वाले हैं और ऐसे में किसान नेता छब्बीस मई को पूरे देश में केंद्र सरकार का विरोध कार्यक्रम रख रहे हैं और ज्यादा से ज्यादा किसानों को अपने कार्यक्रम में जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। और इसी बीच भारतीय किसान यूनियन के प्रदेश अध्यक्ष गुरनाम सिंह चढ़ूनी करनाल पहुंचे और फिर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। और इस दौरान गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने कार्यक्रम में पहुंचे किसानों को संबोधित किया और हरियाणा सरकार पर हमला बोला। गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने कहा कि दिल्ली के टिकरी बॉर्डर के लिए हजारों की संख्या में करनाल के किसान जा रहे हैं। तो वहीं गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने दावा किया कि सरकार आंदोलन को खत्म कराने के लिए अलग अलग अफवाह फैला रही है, लेकिन किसान बदनाम होने वाले नहीं हैं।
आज जिला करनाल से भारी संख्या में लोग इकट्ठे हो रहे हैं दिल्ली की टीकरी बॉर्डर के लिए और हर हफ्ते हम एक जिले के लोगों को काफिला ऐसी दिल्ली ले जाया करेंगे ताकि वहाँ पे हाजिरी बनी रहे और किसानों में जागृति बनी रहे।
सरकार लगातार कह रही है कोरोना जो किसान फैला रहे हैं, तो क्या है इसका?
कोरोना किसान नहीं फैला रहे, कोरोना सरकार फैला रही है और सरकार अपने निकम्मेपन को छुपाने के लिए किसानों पे इल्जाम लगा रही है। अभी तक उनके पास गैस पूरी नहीं है, एम्बुलेंस पूरी नहीं है, हॉस्पिटल पूरे नहीं है, टीके पूरे नहीं है, तो बिना इलाज के लोग मर रहे हैं, सड़कों में मर रहे हैं। तो अपनी कमी का, अपनी नाकामी को छुपाने के लिए, और अगर उनको इतनी चिंता है तो मुख्यमंत्री क्यों प्रोग्राम करते हैं? हजारों की संख्या में मुख्यमंत्री खुद लोगों को इकट्ठे कर रहे हैं, कोरोना तो वो लोग बुला रहे हैं, हमारी तो मजबूरी है, उनकी तो कोई मजबूरी नहीं है। ये तो एक रूटीन का मैटर है कि वहाँ पे हमारी हाजिरी रहनी चाहिए। आ, सरकार को कहीं ये बेफिक्री ना हो जाए कि अब किसानों में जागृति नहीं है, वो दिखाने के लिए एक प्रदर्शन है कि हम अभी जाग रहे हैं, अभी सोए नहीं।
बातचीत के लिए भी पत्र लिखा है सरकार को।
सरकार बार बार कहती है हम बातचीत के लिए तैयार हैं, किसान आगे नहीं आ रहे हैं, तो हमने भी पत्र लिखा है कि ठीक है हम भी तैयार हैं, तुम तैयार हो तो हम भी तैयार हैं। करना करना तो उन्होंने कुछ है नहीं, लेकिन पत्र का जवाब इसलिए उनको दिया है कि आ, लोग ये ना कहें कि किसान कुछ जिद पकड़े हुए।
छब्बीस मई का क्या कार्यक्रम रहेगा जी?
छब्बीस मई को काले झंडे लगाएंगे और आ, मोदी के पुतले फूकेंगे और छब्बीस जनवरी छब्बीस मई को बौद्ध पूर्णिमा भी है, सभी मंचों पर बौद्ध पूर्णिमा भी मनाएंगे। देखिए, आंदोलन तब तक चलेगा जब तक हम आंदोलन जीत नहीं जाते। उसमें टाइम कुछ भी लग सकता है, उसमें रणनीतियाँ टाइम टाइम पे बदली जा सकती हैं।
तो अब सर फिर एकजुट हो रहे हैं, जैसे पहले संख्या।
हो गई थी फसल कटाई के बाद काफी।
नहीं, संख्या वही हम दिखाना चाहते हैं कि जब वहाँ काम नहीं है तो लोग घरों को आ गए हैं, काम पड़ेगा तो फिर चले जाएंगे। अब आपके सामने तो है, एक जिले के लोग आप देख रहे हैं कितने लोग हैं, केवल करनाल जिले के हैं और दो हज़ार गाड़ी है करनाल जिले की अकेले।
ये करनाल जिले के लोग हैं और इसके साथ एक यहाँ पर एक अफवाह फैल रही है कि किसानों की डेथ हुई है, वो क्या है? क्या कोरोना से?
पता नहीं जी, तो यहाँ वालों को पता होगा, लेकिन बिल्कुल सफेद झूठ बोलते हैं।
खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, हम रुकते हैं एक और छोटे से ब्रेक के लिए। राष्ट्र धर्म रात आठ बजे सिर्फ A N B News पर।
तेज बुखार, खांसी, जुकाम व गले में खराश जैसे लक्षण दिखते ही कोरोना की जांच करानी चाहिए। जांच रिपोर्ट का इंतजार किए बिना अपने चिकित्सक से परामर्श कर दवाओं का सेवन शुरू कर देना चाहिए। लक्षण दिखते ही जरूरी है कि होम आइसोलेशन का पालन किया जाए, जिससे परिवार के दूसरे सदस्यों में संक्रमण न फैले। घर में भी मास्क पहने, हाथों को साबुन या सैनिटाइजर से साफ रखें और दो गज की दूरी का पालन करें।
कोविड बीमारी में निन्यानवे percent of the time disease mild होती है और सारे निन्यानवे परसेंट पेशेंट जो हैं रिकवर कर जाते हैं। एक परसेंट ही ऐसे पेशेंट हैं जिसमें डिजीज सीवियरिटी बढ़ती है और ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। और ये ऑक्सीजन की ज़रूरत जो है, जब ऑक्सीजन सैचुरेशन का कट ऑफ चौरानवे परसेंट से नीचे हो जाता है तब ऑक्सीजन की हमें ज़रूरत पड़ती है। जब तक हमारा अस्पताल में एडमिशन नहीं होता है हम अपना ऑक्सीजन का स्तर बढ़ा सकते हैं। अगर हम प्रोन यानी कि पेट के बल लेट जाते हैं और सांस लेते हैं गहरी गहरी, तो ऐसे में ऑक्सीजन का स्तर तीन से चार परसेंट बढ़ जाता है और जितनी बार आप ऐसी प्रक्रिया करते हैं वो यूजफुल होती है।
घबराने की नहीं है बात, सरकार खड़ी है साथ।
क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं, आपकी सेहत नहीं बनती, भूख कम लगती है, वजन नहीं बढ़ता? दरअसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है, मेन बात है खाया पिया लगना। और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे? इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयुर्वेदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंत्र को, आपके लीवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है, ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड़ आपके शरीर को लगे, आपकी भूख बढ़े।
खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बढ़े, ताकत बढ़े, चेहरे पर नूर आए और आप मोटे तगड़े खूबसूरत पर्सनैलिटी के मालिक बन जाएं। यह दवा पूरी तरह से आयुर्वेदिक होती है। इसका शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुष्प्रभाव नहीं होता। लड़के लड़कियां दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और पहले पंद्रह दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा। सिर्फ छह सौ पचास रुपए की पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे zero double one four five four five four five four five पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। हरियाणा के अंबाला में आज BJP विधायक असीम गोयल ने एक अनोखी शुरुआत की। अंबाला शहर के विधायक ने अस्पताल और शहर के सभी चौक चौराहों पर पहुंचकर मिशन शुक्रिया अंबाला की शुरुआत की, जिसके तहत विधायक ने अस्पताल में डॉक्टरों, सिक्योरिटी गार्ड्स के साथ साथ शहर के सभी चौक चौराहों पर खड़े पुलिसकर्मियों को खुद चाय पिलाई और हाथ जोड़कर डॉक्टरों को नमन किया। वहीं पुलिसकर्मियों को विधायक ने सैल्यूट भी किया।
आज एक हमारी टीम ने एक निर्णय लिया था, मिशन शुक्रिया अंबाला, एक गर्म चाय की प्याली। और ये चाय जो मुझे लग रहा है कि आज उन फ्रंटलाइन एसेंशियल वर्कर्स को हमारी सैल्यूट है, हमारी श्रद्धा, हमारी इज्जत, हमारी thanks का एक प्रतीक है, जो लगातार अपनी जिंदगी और अपने परिवार की जिंदगी की परवाह न करते हुए हम सबके परिवारों के लिए लगे हुए हैं। तो ये एक thanks के प्रति, एक सम्मान के प्रति आज हमने इस मुहिम को चलाया है। और जब तक ये कोरोना रहेगा तब तक हमारी टीम रोज इस मुहिम के नाते ऐसे ही जो हमारे डॉक्टर्स हैं, मेडिकल पैरामेडिकल स्टाफ हैं, पुलिस कर्मचारी साथी हैं, सफाई कर्मचारी भाई हैं, उन सबको रोजाना ऐसे ही नमन, ऐसे ही thanks जो है हम।
तो हमारा फर्ज ही है, हमेशा खड़े हैं दिन रात उसके लिए, मगर एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कहीं पॉलिटिक्स से तो हमारे साथ जब कोई सपोर्ट मिलता है तो बहुत अच्छा ही लगता है। हम और जागरूक हो जाते हैं, प्रेरित हो जाते हैं इसलिए कि अपनी ड्यूटी।
तो चाय की शुरुआत की है, उससे हमारे कर्मचारियों का मनोबल बढ़ता है।
हरियाणा के कांग्रेस कमेटी के नेशनल मीडिया सचिव डॉक्टर विनीत पूनिया ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कोरोना मरीजों को ऑक्सीजन देने की वर्तमान व्यवस्था को जन विरोधी बताते हुए विनीत पूनिया ने कहा कि सरकार सभी अस्पताल में अतिरिक्त ऑक्सीजन और एकल खिड़की व्यवस्था शुरू करे। उन्होंने कहा कि सरकार ऑनलाइन पोर्टल ऑक्सीजन वाली प्रणाली बंद करे। ऐसे में सरकार को अपनी हठधर्मिता छोड़कर ऑक्सीजन देने के लिए सभी अस्पतालों में अतिरिक्त ऑक्सीजन व्यवस्था और जिला अस्पताल में चौबीस घंटे खुली रहने वाली सिंगल विंडो व्यवस्था करनी चाहिए।
हमारी स्पष्ट मांग है, हरियाणा सरकार लोगों की मदद करे। लोग आज त्राही त्राही कर रहे हैं, लोगों के पास सुविधाएं नहीं है। फतेहाबाद जिला के लोग खासतौर पे परेशान हैं। फतेहाबाद में जो एक छोटा सा जिला है, वहां लगभग साढ़े तीन सौ मौत हो चुकी है, जो अधिकृत आंकड़ा है, और जो वास्तविक आंकड़ा है वो कहीं ज्यादा है। हमारी मांग है, सरकार जो ने जो सिस्टम शुरू किया है, जो ऑनलाइन पोर्टल की व्यवस्था की है, हमें उससे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन जिले के जो लोग हैं वो ज्यादातर उनके पास इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध नहीं है, और किसी परिवार में अगर कोई कोरोना हो जाता है तो मान लो उसके परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो इंटरनेट एक्सेस कर पाए, तो उन लोगों के लिए, सब लोगों के लिए सरकार को एक सिंगल विंडो सिस्टम शुरू करना चाहिए, जहां पे कोई भी व्यक्ति, कोई भी कोरोना मरीज।
खबरें लगातार जारी है। हम रुकते हैं एक और छोटे से ब्रेक के लिए। राष्ट्र धर्म रात आठ बजे सिर्फ A N B news पर।
सबको टीका लगवाना है, कोरोना को हराना है। टीके की सुरक्षा अपना कर सुरक्षा चक्र बनाना है। अठारह साल की उम्र हो, युवा हो या बुजुर्ग हो, एक पल भी सोचे बिना ये मौका नहीं गवाना है। सबको टीका लगवाना है, कोरोना को हराना है। टीका लगने के बाद भी सुरक्षा को अपना कर भी मास्क फिर भी लगाना है, दो गज की दूरी निभाना है। सबको टीका लगवाना है, कोरोना को हराना है।
मैंने कोविन एप्लीकेशन से अपना रजिस्ट्रेशन कराया और आज मेरा अपॉइंटमेंट मिल गया। पी जी आई में सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से हुआ।
प्रोसेस बहुत ही स्मूथ और बहुत ही लाइट तरीके से कंडक्ट किया गया।
अठारह प्लस के लिए ये जो इनिशिएटिव लिया गया है बहुत अच्छा है।
अभी मुझे वैक्सीन लग गई है और बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं हुई मुझे।
मैं इसके लिए हमारी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का बहुत बहुत शुक्रिया करती हूँ।
चलो टीका लगवाएं, कोरोना को हराएं। निःशुल्क टीकाकरण अभियान में अठारह वर्ष से अधिक उम्र वालों के लिए टीका लगवाकर सुरक्षा कवच बनाएं। CoWIN dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन करवाएं। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा जनहित में जारी।
राष्ट्र धर्म, रात आठ बजे सिर्फ A N B News पर। और इस वक्त की बड़ी खबर से तमाम दर्शकों को रूबरू करवा दें। दिल्ली, महाराष्ट्र बारहवीं की परीक्षा आयोजित करने के खिलाफ सी बी एस ई के परीक्षा कराने के पक्ष में महाराष्ट्र सरकार नहीं है। शिक्षा मंत्रियों, शिक्षा सचिवों और राज्य परीक्षा बोर्ड के अध्यक्षों की उच्च स्तरीय बैठक हुई थी आज, जो कि बैठक खत्म हो चुकी है। रक्षा मंत्री की अध्यक्षता में यह बैठक आयोजित की गई थी। बारहवीं कक्षा की परीक्षा और व्यावसायिक पाठ्यक्रमों के लिए प्रवेश परीक्षा आयोजित करने के प्रस्तावों पर आज चर्चा हुई थी और इसमें जो बड़ी जानकारी सामने निकलकर आ रही है वो ये मिल पा रही है कि दिल्ली, महाराष्ट्र बारहवीं की परीक्षा आयोजित करने के खिलाफ हैं। हालांकि कुछ राज्यों ने इसका समर्थन भी किया है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने देश भर में कोविड उन्नीस महामारी की स्थिति पर विचार करने के बाद केंद्र से सी बी एस ई कक्षा बारहवीं परीक्षा दो हज़ार इक्कीस की जो डेट्स हैं वो तय करने को कहा है। मुख्यमंत्री, केंद्रीय शिक्षा मंत्री और तमाम जो अधिकारी हैं वो इस बैठक में उपस्थित रहे थे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी इस बैठक में उपस्थित रहे थे। दिल्ली सरकार बारहवीं बोर्ड की परीक्षा आयोजित करने के खिलाफ है और सरकार का कहना है कि कम से कम बोर्ड के लिए उपस्थित होने वाले जो छात्र हैं उनका टीकाकरण करने से पहले परीक्षा आयोजित ना की जाए। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार महाराष्ट्र ने भी ऑफलाइन परीक्षा आयोजित करने का विरोध किया है। हालांकि स्थिति नियंत्रण में आने के बाद तमिलनाडु में बारहवीं बोर्ड की परीक्षा आयोजित करने की जो उम्मीद है वो जताई जा रही है। वहीं महाराष्ट्र के शिक्षा मंत्री की बात करें यानी कि वर्षा गायकवाड़, तो उन्होंने कहा कि छात्रों को सुरक्षित वातावरण प्रदान करना प्राथमिकता होना चाहिए। तो जो जानकारी प्राप्त हो रही है, बैठक में बारहवीं बोर्ड परीक्षा आयोजित करने पर सहमति कहीं ना कहीं बनती भी नजर आ रही है। परीक्षा में वैकल्पिक प्रश्न जो हैं वो पूछे जा सकते हैं। ये बड़ी जानकारी सामने निकलकर आ पा रही है।
वहीं आपको यह भी जानकारी दे दें, सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिल पा रही है कि केंद्र ने सभी राज्यों से लिखित में जवाब मांगा है और उन्हें दो दिन में प्रस्ताव पेश करने का निर्देश दिया है। इन प्रस्तावों पर विचार विमर्श करने के बाद तीस मई तक कोई फैसला लिया जा सकता है। आपको जानकारी दे दें, एक जून को शिक्षा मंत्री की सी बी एस ई के साथ बैठक होनी है और संभावना जताई जा रही है कि इस बैठक में अंतिम फैसला लिया जा सकता है। और इसी के साथ ही इस वक्त के बुलेटिन में बस इतना ही। तमाम अहम खबरों के लिए लगातार आप देखते रहिए ANB News.